हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम घातांकों का नियम सीखेंगे। घातांकों से संबंधित जितने भी नियम हैं इस वीडियो में हम देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम घातांकों से संबंधित आठ नियम को देखेंगे। फ्रेंड्स, आप ये आठ नियम को देख लेते हैं तो आप घातांकों से संबंधित आपके दिमाग में किसी प्रकार का डाउट नहीं रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला नियम है। देखिए फ्रेंड्स, आपको इसको समझने से पहले आपको एक पॉइंट बताते हैं, उस पॉइंट को आप ध्यान दीजिएगा। फ्रेंड्स, कहीं पे भी इस प्रकार ए पे पावर मान लीजिए कि यम लिखा है, जैसे यहाँ पे लिखा है ए पे पावर यम, तो इस प्रकार लिखा होता है। तो फ्रेंड्स देखिए, ए पे पावर यम है तो ये जो ए है इसको हम क्या बोलते हैं, आधार। क्या बोलेंगे फ्रेंड्स, आधार, या इस ई को इंग्लिश में बोलेंगे बेस। ठीक है, आप पढ़े भी होंगे देखे भी होंगे। तो फ्रेंड्स, और जो इसके कपार पे लिखा होता है, अर्थात जो इसके ऊपर लिखा होता है, इसे हम क्या बोलेंगे, घात, या इसी को इंग्लिश में बोलते हैं पावर। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए जब ए पे पावर यम है तो इसका मतलब आधार कितना ए है और इस यम इसके कपार पे अर्थात ये यम घात है, तो इसको क्या बोलेंगे, घात या पावर। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है पाँच पे पावर तीन, तो फ्रेंड्स यहाँ पे कोई आपसे पूछे कि आधार कितना है, तो फ्रेंड्स आप बताएंगे आधार आपका कितना है, पाँच है, और यहाँ पे घात कितना है तो आप बताएंगे कि तीन है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आप आइए नियम पे देखते हैं। ये आपका पहला नियम है। तो फ्रेंड्स देखिए ए पे पावर यम है गुण ए पे पावर एन है। तो देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार का आपके लिए नियम मिलता है या इस प्रकार का सवाल मिलता है तो पहले इसमें देखते हैं आधार को। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आधार या ये आधार है, जब दोनों का आधार समान होता है तो इस पे जो पावर होता है इसके पावर को जोड़ देते हैं। अर्थात कैसे लिखेंगे फ्रेंड्स, देखिए ए लिखेंगे और कोष्टक बनाएंगे, यहाँ पे इसके पावर को जोड़ेंगे यानी कि यम प्लस एन होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला नियम आपका ये हुआ। चलिए इस पे एग्जाम्पल लगा दें। देखिए एग्जाम्पल समझते हैं। तो एग्जाम्पल जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे ले लेते हैं पाँच पे पावर तीन गुणे पाँच पे पावर छः। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सवाल में देख रहे हैं तो इसका आधार क्या है, दोनों का बराबर है, तो घात जोड़ देंगे यानी कि लिखेंगे पाँच आधार लिखेंगे, इस प्रकार कोष्टक बनाएंगे, छः और तीन को जोड़ी तो छः और तीन कितना हो जाएगा नौ, तो यहाँ पे नौ लिख लेंगे। तो फ्रेंड्स यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। जैसे आपको यहाँ पे लिखा है दो बटा के तीन पे पावर कितना लिख दिया, तीन लिख दिया, गुणे यहाँ पे दो बटा के तीन लिखा और इसके पावर कितना कर दिया, चार कर दिया। देखिए फ्रेंड्स यहाँ दो बटा के तीन पे पावर तीन है, दो बटा के तीन पे पावर चार है, अर्थात यहाँ पे आधार कितना है, दो बटा के तीन है, इसमें भी आधार दो बटा के तीन है, इस पे जो घात है समान है, देख रहे हैं यहाँ, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आधार समान है और घात अलग अलग है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, दो बटा के तीन लिखेंगे और यहाँ पे जो घात है इसको आपस में जोड़ देंगे, चार और तीन कितना होगा, सात। तो फ्रेंड्स इसका आंसर यही होगा। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपके नियम आप कई बार पढ़े भी होंगे और इसे याद भी रखे होंगे, लेकिन आप इसमें आपको आठ नियम बताएंगे। इन नियमों का आप ध्यानपूर्वक देखिए और समझिए। चलिए अगले नियम पे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स ए पे पावर एम भागे ए पे पावर एन। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो इसका आधार क्या है, बराबर है। जब भाग होता है और आधार बराबर होता है तो यहाँ पे आप आधार लिखेंगे और इस पे पावर बताएंगे। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, जब भाग देना होता है तो घात को जो पावर होता है आपको इसको घटाते हैं, यानी कि यम माइनस एन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न में इस प्रश्न में समझिए कि यदि आपका गुणा है तो यहाँ पे पावर को जोड़ते हैं, यदि भाग है तो इसमें क्या करते हैं, पावर को घटाते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं फ्रेंड्स, आपका एग्जाम्पल ले लेते हैं कि देखिए दो पे पावर यहाँ पे तीन लेते हैं और भाग का चिन्ह देते हैं, और दो पे पावर दो लेते हैं पावर। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आधार क्या देख रहे हैं कि आपका समान है, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे दो और इसके पावर को क्या करेंगे, देखिए यम माइनस यानी घात को घटाएं तो इसमें घटा लीजिए, यानी तीन में से दो घटाइए तो कितना बचेगा, तीन में से दो घटाएंगे तो एक बचेगा। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। चलिए फ्रेंड्स और एग्जाम्पल के तौर पे इसको समझ लेते हैं। देखिए एग्जाम्पल और ले लेते हैं जिससे आपको डाउट ना रह जाए। जैसे यहाँ पे तीन पे पावर आठ लेते हैं और यहाँ पे भाग का चिन्ह देते हैं और यहाँ पे तीन पे पावर चार लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स आधार बराबर है और उसमें भाग का चिन्ह है तो यहाँ पे क्या करेंगे, आधार लिखेंगे, आठ में से चार घटाएंगे फ्रेंड्स कितना बचेगा आपका चार बचेगा, यही आंसर होगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अब पावर पे पावर यानी कि ए पे पावर एम और उसके कोष्टक बना के पावर एम है, तो जब यहाँ पे एक ही घात पे पावर और फिर कोष्टक बना के पावर हो तो इसको किस प्रकार लगाएंगे, यहाँ पे आप आधार लिखेंगे। आधार लिखने के बाद क्या करेंगे कि जब पावर पे पावर होगा तो इन दोनों का आपस में गुणा कर लेंगे, यानी यम गुणे एन करेंगे, ये आपका नियम होगा। इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। देखिए फ्रेंड्स एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे पाँच पे पावर यहाँ पे तीन लेते हैं और इसके पावर क्या कर लेते हैं, छः कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स अभी बताए नियम, तो यहाँ पे पाँच लिखेंगे और जब घात पे घात होता है तो इनको गुणा कर लेते हैं। देखिए तीन का छः में गुणा करेंगे कितना होगा, तीन छः अट्ठारह होगा और यही आंसर होगा। फ्रेंड्स जो नियम बता रहे हैं इसको आप ध्यानपूर्वक देखिएगा, इस पे आप सवाल लगाएंगे तो बहुत आसानी पूर्वक से आप लगा लेंगे। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आते हैं। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको जो पहला नियम बताए थे उसमें गुणा था और इस पे पावर था, लेकिन इसका आधार समान था ऊपर वाले जो नियम था पहला नियम। लेकिन यहाँ पे सवाल में देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे आधार ए है, यहाँ पे आधार बी है, अर्थात इनका जो आधार है अलग-अलग है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे देख रहे हैं इसका घात जो है समान है। तो फ्रेंड्स जब आधार अलग-अलग होता है और घात समान होता है तो इसको क्या करेंगे कि इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे, यानी ए गुणे बी लेंगे और इसके पावर जो दोनों है इसमें से कोई एक लिखेंगे, यानी सिर्फ यम लिख लेंगे, यानी कि जो आधार अलग अलग है इन दोनों को आपस में गुणा करेंगे और उस पर जो दो पावर अलग अलग, दो पावर समान उसमें से एक पावर ही लेंगे। चलिए एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं फ्रेंड्स। एग्जाम्पल बताना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, एग्जाम्पल से समझेंगे तो ये सभी सवाल आप समझ लेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ले लेते हैं कि पाँच पे पावर छः लेते हैं, ठीक है, और यहाँ गुणा का चिन्ह देते हैं। यहाँ पे ले लेते हैं तीन पे पावर छः। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका आधार क्या है, दोनों अलग अलग है लेकिन घात समान है। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे कि पाँच गुणे तीन लिखेंगे और इसमें से क्या करेंगे छः लिखेंगे, यानी दोनों के समान पावर है तो छः ही लिखेंगे। इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और पावर छः हो जाएगा, और यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स जब क्या करते हैं कि यहाँ पे आधार अलग अलग घात बराबर होते, इस प्रकार इसको लगाते हैं, यानी ए गुणे बी, यानी कि यहाँ पे ए गुणे बी लिख देंगे और पावर एन यम कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल पे आते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका जो पांचवा नंबर का घातांक का नियम है, ये देखिए, देखिए ए पे पावर एम है भागे बी पे पावर एम है। देखिए ऊपर वाला जो यहाँ पे लगाए हैं सवाल, देखिए फ्रेंड्स कि ए पे पावर एम है भाग ए पे पावर एन है। यहाँ पे क्या है कि आधार आपका समान है लेकिन घात अलग अलग है। लेकिन पांचवा नियम जो है आपका क्या है कि आधार जो है अलग अलग है लेकिन घात समान है। तो फ्रेंड्स इसको कैसे लिखते हैं, तो इसको लिखेंगे ए पे पावर एम अपार बी पे पावर एम, ठीक। देखिए यहाँ पे घात आपका क्या है समान है, तो इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं ए अपान बी पे पावर एम, ठीक है फ्रेंड्स। इसको डायरेक्ट लिख सकते थे, लेकिन आप चलिए एग्जाम्पल के तौर पे इसको समझते हैं। यहाँ पे लिखते हैं एग्जाम्पल, देखिए यहाँ पे लेते हैं तीन पे पावर छः भागे दो पे पावर छः, ठीक है। देखिए इस प्रकार लिख लिए। लिखने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको आप इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि तीन पे पावर छः अपान दो पे पावर छः लिख सकते हैं। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ तीन बटा के दो करेंगे और इस पे पावर छः कर लेंगे। यही फ्रेंड्स क्या होगा, आंसर होगा। चलिए आप आते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल पे फ्रेंड्स कि ये आपका छठवां नंबर का रूल है, यानी घातांक का छठवां नियम है कि ए पे पावर जीरो हो, यानी कि आपका आधार एक दिया हो और उस पर जीरो पावर होता है, तो इसका मान हमेशा कितना होता है फ्रेंड्स, एक होता है। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, एक लिखेंगे, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं फ्रेंड्स, एग्जाम्पल के तौर पे यदि आप समझ लिए तो ये नियम आपको यहीं पे याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लेते हैं दस, और दस पे पावर कितना दे दिए फ्रेंड्स, जीरो। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा आधार कुछ भी हो, चाहे दस हो, चाहे पाँच हो, चाहे एक लाख हो, चाहे कुछ भी हो, यदि उस पर जीरो पावर आता है तो उसका मान हमेशा कितना होता है, एक होता है। चलिए एक, एक और एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे समझाते हैं फ्रेंड्स कि मान लीजिए यहाँ पे हम कितना ले लिए, यहीं पे ले लेते हैं कि दो सौ पच्चीस और इस पे पावर आ गया आपका जीरो। यदि दो सौ पच्चीस और इस पे पावर जीरो आया तो इसका मान कितना होगा, इसका मान भी एक ही होगा। तो फ्रेंड्स आपको सिर्फ यहाँ पे याद रखना है कि आधार कुछ भी हो लेकिन उस पे जीरो घात आता है तो उसका मान हमेशा एक होता है। आपका अगला रूल है कि देखिए ए पे पावर माइनस वन हो तो फ्रेंड्स जब पावर माइनस होता है तो इसको प्लस बनाने के लिए क्या करेंगे कि एक बटा के ए पे पावर वन करेंगे, ठीक है। यानी कि ये माइनस से प्लस बनाने के लिए इसे क्या करेंगे, हर में भेज देंगे। तो देखिए रूल यही है, ए पे वन अपान ए पे पावर वन हो जाएगा। अब देखिए एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं इसको फ्रेंड्स। जैसे यहाँ पे लिखा है सात पे माइनस वन, देखिए पावर पे पावर क्या है माइनस में है तो इसको प्लस बनाने के लिए करेंगे एक अपान सात पे पावर वन, यानी कि एक बटा के सात पे प्लस वन होता है फ्रेंड्स, तो इसका क्या होगा, सात पे पावर वन का मतलब एक बटा के सात, यही आंसर होगा। चलिए यहाँ पे समझते हैं, देखिए ए पे पावर वन यानी ये प्लस में हो, यदि ए पे पावर वन प्लस में हो तो इसका मान सिर्फ ए होगा, यानी कि जो आधार यहाँ पे लिखा होगा वही इसका आंसर होगा। एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं फ्रेंड्स। आपका एग्जाम्पल है कि यहाँ पे जैसे ग्यारह ले लेते हैं, ग्यारह पे पावर कितना लेते हैं, एक पावर ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ग्यारह के स्थान पे आपका बारह हो, एक लाख हो, बीस हज़ार हो, तीस हज़ार, कितना भी हो यहाँ पे, यदि उस पे पावर एक है तो इसका मान कितना होगा आपका, ग्यारह ही आएगा, तो यहाँ पे ग्यारह होगा। अदर एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे यहाँ पे पच्चीस है, पच्चीस पे पावर कितना है, एक लिए, तो इसका मान भी कितना होगा फ्रेंड्स आपका पच्चीस ही होगा, यही आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स ये घातांक से संबंधित आपका आठ नियम था। तो फ्रेंड्स घातांक से जो संबंधित आठ नियम है, ये आठ नियम यदि आप अच्छी प्रकार से समझ लेते हैं और इसको याद रखते हैं और इस पे आप सवाल लगाते हैं तो आपको किसी प्रकार का डाउट आपके दिमाग में नहीं रहेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।